Hello you all my lovely buddies, सारे शैतानों को बुला रही हूँ यहाँ पे मैं, क्योंकि ले आई हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इमोशनल चैप्टर। यस, जो जितने शैतान होते हैं ना वो उतने ही ज़्यादा इमोशनल भी होते हैं, ये बात हमें पक्के से पता चल चुकी है। इतना प्यार जो मिल रहा है आपका, उसके लिए thank you so much. If you don't know me, my name is Pooja Sharma and I am your English educator, और मैं ले आई हूँ आपके लिए यहाँ पे आप ही की बुक का second chapter, very important that is. And yes, हम सब एक साथ हैं तो डरने की क्या बात है। उसी तरीके का है ये चैप्टर जो English में लिखा गया है, आप ही की बुक hornbill का ये chapter, and the name of the chapter is we are not afraid to die if we can all be together. यानी अगर हम एक साथ में सब जने हो सकते हैं तो हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें कोई भी नहीं मार सकता है। क्या ये इतना बड़ा नेम है इस चैप्टर का? एक्चुअली तो नेम है we are not afraid to die, हमें डर नहीं लगता है मरने से। लेकिन इस तरीके से ये जो चैप्टर का नेम है ये पूरा डायलॉग को कोट किया गया है। What it is done here, एक डायलॉग को कोट करके बोला गया है और उस डायलॉग का बहुत डीप मीनिंग होता है। ये चैप्टर किसके बारे में है? Let's get to know that यहाँ पे ऐसी बातें क्यों हो रही हैं कि हमें डर नहीं लगता है मरने से, और इस तरीके की चीज़ें क्यों बताई जा रही हैं। So there this is a chapter जहाँ पे एक फैमिली जाती है वोयाज पे और उस वोयाज से रिलेटेड जितनी बातें हैं वो सारी बताई जाएंगी। नाउ अभी आप देख रहे हैं अबाउट the author में मैंने सिर्फ नाम लिखा है Jordan Cook and Alan East, इनके बारे में इतना ही याद रखना है because जो जॉर्डन कुक है या हम बात कर सकते हैं जो नरेटर है, उन्होंने ही ये पूरी की पूरी स्टोरी बताई है, उसे एलैबोरेट करके एक्सप्लेन किया है। एंड तक बने रहना, बहुत ही ज़्यादा थ्रिलिंग, जैसे कि आप एक बॉलीवुड मूवी देखते हैं या हॉलीवुड में अगर आपने देखा होगा बहुत साइंस फिक्शन टाइप की मूवीज होती है जहाँ पे तूफान आ रहे हैं, पानी है, समुद्र है और बहुत सारी चीजें हैं, वही सारी चीजें बस आप रीड करेंगे। यस, वो वहां विजुअलाइज करते हैं, वहां पे देखते, इमेजिन करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ रीड करेंगे। और आपने कई बार सुना होगा ना कि ऐसे ही स्टोरीज को लेकर के उनके ऊपर मूवीज बनाई जाती है, तो हो सकता है आप रिलेट कर सके उसी तरीके से। सो अबाउट द ऑथर में बस आपको याद रखना है name, and the name is Jordan Cook and Alan East. Now why this picture is here, ma'am? The question must be occurring in your mind कि मैम ये क्वेश्चन क्या है, ये यहाँ पे क्यों है ये? Because this is all about this. This is a thrilling chapter and it gives, uh, like goosebumps every time we read a new part. तो हमें लगता है कि wow, what's next coming? Oh, uh, will they survive or not? क्या होगा, क्या वो survive कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, क्या हो रहा है, everything here I am going to tell you. So firstly, what you can see that there is an idea. Overviews लेते हैं हम कि uh, जो फैमिली है, जॉर्डन की जो फैमिली है यानी नरेटर की जो फैमिली है, They decided, मतलब मेनली नरेटर और उनकी वाइफ जो है मैरी, उन्होंने डिसाइड किया कि we will do a voyage, है ना। किसी और ने किया था तो देखा देखी में कि हम भी करेंगे, उन्होंने किया था हम भी करेंगे, वैसा वाला। तो डिसाइडेड कि हम अपने बच्चों के साथ में वोयाज के लिए जाएंगे। Now first word comes here कि मैम ये होता क्या है, ये वोयाज होता क्या है। तो इसका मतलब होता है समुद्र के सहारे से, that means through water bodies अगर आप अपना एक ट्रिप पे जाते हैं तो उसे कहा जाता है। जब तब आपने अपना लास्ट क्लास किया कवर, उसके बाद में आपको लगा होगा definitely that why not we also go for a trip. एक शॉर्ट ट्रिप तो दोस्तों के साथ में बनती है, या फैमिली को ही ऐसे मन में आता है कि चलो चलो फैमिली के साथ में घूम के आते हैं हम, तो हम प्लानिंग करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं और वहाँ पर जाकर के बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को देखने को मिलती है, हम एक्सपीरियंस करते हैं, एडवेंचर्स होते हैं, वही सारी एडवेंचर्स की है इन लोगों ने और हम वो देखने वाले हैं। So first of all let's talk about the characters. When I talk about the character, the main character is narrator. जो मेन कैरेक्टर है वो कौन है? नरेटर खुद है एंड वाइफ है कौन? मैरी उनकी वाइफ है। सो नरेटर की वाइफ का नाम याद रखना, उनकी वाइफ का नाम है मैरी। अच्छा, नरेटर के दो बच्चे हैं, एक है सुजैन एंड एक है Jonathan. Okay, Suzanne and Jonathan. Suzanne जो है सेवन इयर्स ओल्ड है और जोनाथन जो है वो सिक्स इयर्स ओल्ड है। तो ये तो चार जने हो गए एक फैमिली के। That means एक फैमिली गई है कहाँ पे, वो आज के लिए निकली है और वहां पे उन्होंने एडवेंचर्स देखे और आखिर तक उन्होंने कैसे सर्वाइव किया है वो देखेंगे। साथ ही साथ में you will get to know two more names, और वो दो नेम किसके हैं, वो है Larry Wiggle and Herb Sigler. ये कौन है? uh, अगर आप समुद्र के सहारे, that means you want to go to for a voyage, तो आप शिप में जाएंगे। डेफिनेटली हम इतनी फंक्शनैलिटी नहीं जानते हैं, हमें उसको इतना ऑपरेट नहीं कर सकते शिप को, तो शिप पे हमें हेल्प करने के लिए, असिस्ट करने के लिए कोई लोगों की ज़रूरत होती है, and they are these Larry Wiggle and Herb. तो लैरी और हर्ब का नाम याद रख लेना, they assisted and they were there all the time, वो भी इस पूरे वोयाज पे उनके साथ में थे। Okay, so I can say that they helped और दे असिस्टेड। ये हो गया बात पूरा कैरेक्टर्स की, पूरी स्टोरी के कौन कौन यहाँ पे आपको मिलेंगे। अच्छा, ये स्टोरी करो तब आप हमेशा याद रखना that like history we learn dates, उसी तरीके से आपको यहाँ पे भी डेट्स को लर्न करना पड़ेगा, because majorly what we find it out कि क्वेश्चंस जो है वो डेट बेस्ड पे ही आते हैं। इस दिन क्या हुआ था, what happened on that day, और ओशियंस में uh, कब वहां पे वो क्या हुआ था, what was the name of their ship and all, ये सारी चीजें ही जनरली फैक्चुअल जो क्वेश्चंस है वो पूछे जाएंगे आपको। So always remember the dates. मैं फिर से बता रही हूँ, डेट्स आपको मैं यहाँ पे हाईलाइट करके बताऊंगी कब कब क्या क्या हुआ था, पूरी सीरीज में याद रखेंगे। Okay, let's get started.
सो ये this is about the lesson. इस लेसन में बताया इन जुलाई 1976, कब की बात है, तो सबसे पहला डेट आ गया हमारे पास में जुलाई 1976। नरेटर जो कितने साल के हैं, he is 37 years old and he is a businessman as well. His wife Mary and 6 year old son Jonathan, I told you, and 7 year old daughter Suzanne. ठीक है, so they, uh, like first of all who plan, तो प्लान किया था जोनाथन, सॉरी प्लान किया था किसने, नरेटर ने और उनकी वाइफ मैरी ने, that they will go for a voyage and then they set sail from Plymouth. यहाँ पे आपका जगह का नाम आ सकता है। The question can come that from where they started, okay, their voyage, कहाँ से उन्होंने वॉयज स्टार्ट किया था, तो प्लाईमॉथ इंग्लैंड याद रखना है आपको नाम। कौन कौन थे, so you can tell everything about them, that thirty year old, thirty seven year old businessman, his wife Mary and 2 children. Okay, now they wish to go round the world on a long sea journey as Captain James Cook. Important one, important one again, that they were more inspired by, ये जो फैमिली है ये किससे इंस्पायर होके इस वॉयज पे जाना चाहती थी, तो उनका नाम है कैप्टन जेम्स कुक। जो कैप्टन जेम्स कुक है उन्होंने 200 साल पहले इसी तरीके का कोई वॉयज किया था, ऐसा सुनने में था, तो that's why they were inspired and they wanted to do this कि हम भी उनकी तरह ही ऐसे जाएँगे। अब देखो मेरी बात सुनो, जब इनको, अ, किसके जाना है, वाटर बॉडीज के थ्रू जाना है, इन्हें समुद्र के, अ, सहारे सहारे निकल करके वहाँ पूरी वर्ल्ड टूर की तरह करना है, तो definitely they need a ship. उन्हें किसकी ज़रूरत होगी, शिप की ज़रूरत होगी। शिप की फंक्शनैलिटी, ऑपरेशन सब कुछ आना चाहिए। तो ऐसा नहीं कि आप ये स्टोरी सुनने के बाद में इंस्पायर हो जाओ और कहो कि हम भी निकल पड़ेंगे समुद्र के रास्ते and we will also go for this adventurous tour. ऐसा नहीं करना है। Uh, अगर हम, मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूँ and, uh, I tell you about the background of the narrator, तो नरेटर ना, uh, इससे बिलोंग करते थे और उनका ये पैशन था, uh, they were, uh, like, uh, into all these activities, तो उनको बहुत सारा नॉलेज था, that's why उन्होंने ये ऑप्ट किया था। ओके, now सो आपने कैप्टन जेम्स कुक का कहाँ जिक्र हुआ है ये याद रखना है एंड क्यों हुआ है। They started and, uh, they started in 23 metres 30 ton wooden hulled boat named Wave Walker. Again, this is important for you, Wave Walker. What is Wave Walker? Wave Walker is the name of the ship. तो शिप का नाम क्या है, यानी उनका जो बोट है और जो शिप है उसका नाम क्या है, its name is Wave Walker. All the important points, हर एक चीज डिटेल में बताऊँगी आपको, इतना तो कॉन्फिडेंस अभी तक हो चुका होगा डेफिनेटली कि ऐसा नहीं है कि समरी मींस लाइक, um, अब करा दिया और चल दिया। आपका one shot में मतलब एग्जाम के एक दिन पहले भी if you are going to watch this on record as well, तो आपको सारी चीजें like all the questions you can attend it, इतना अच्छे से मैं डिटेल में, चाहे शॉर्ट हो लॉन्ग हो, हर एक चीज आप कर पाओगे attend. Okay, for that note है ना, on that note you have to do is like करो फटाफट से एंड जरूर से शेयर करिएगा। Moving ahead, the first part of their uh, one lakh five thousand kilometers long journey went smoothly. मतलब when they started, स-, समझना जब उन्होंने स्टार्ट किया, when they started it was very smooth and they were having like fun and enjoying it, तो कुछ भी दिक्कत नहीं हुई थी, तो शुरुआत बहुत अच्छे से हुई थी। लेकिन कह सकते हैं ना कि ये, अम, आगे आने वाले जो खतरा है उसके पहले की साइलेंस थी, वैसा वाला पार्ट था यहाँ पे। So the first part of their one lakh five thousand kilometres long journey went smoothly, then they reach Cape Town. फिर यहाँ से शुरू होती है इनकी जर्नी जहाँ पे they, they like face many hurdles, there are so many obstacles, और उनकी शिप जो है वो कैसे, uh, पानी के ऊपर, वेव्स के ऊपर इस तरीके से सोर करती है, वो सारी चीज़ें कब से शुरू हुई? After they reached Cape Town. So Cape Town again is an important place here. From there they hired two crewman. तो केप टाउन से उन्होंने दो क्रूमैन को हायर किया था and their name is Larry and Herb, जो मैं पहले ही बता चुकी हूँ। They help them tackle the rough sea of the southern Indian Ocean. तो आपको यहाँ पे ये पार्ट अगेन याद रखना है, what that which is the part hardest part to travel और which is the hardest part to sail, that is Southern Indian Ocean, the rough sea part is there only. Okay, moving next. जब हम इससे आगे बढ़ते हैं तो जब second day, first day was very smooth and they, uh, they went till Cape Town, Cape Town तक चले गए थे। अब सेकंड डे को क्या हुआ? Second day out of Cape Town they started to encounter strong wind storms. जब दूसरा दिन हुआ ना, दूसरे दिन ही बहुत जोर जोर से तूफान आने लग गया and they face wind, wind storms. अब विंड स्टॉर्म्स की वजह से क्या होगा, अब शिप को इमेजिन कीजिए, like I will take you this part. तो देखो यहाँ पे ये सारे इनके क्या होते हैं, इस तरीके से फ्लैग्स लगे हुए होते हैं। अब जब शिप के फ्लैग्स के ऊपर बहुत जोर से हवा चलेगी, ब्लो होगी हवा, तो डेफिनेटली वो बैलेंस अपना इधर उधर खोएगा, या आसपास में बहुत ज़्यादा हवा होने की वजह से जो पानी है वो भी वापस से उछाल होकर के उसमें आएगा। So this kind of things you will relate it. Windstorms did not worry about the narrator, but the height of the waves was alarming up to 15 meters about, that was high as main mast. अब मेन मास्ट क्या होता है, देखो this is the ship, okay, एक प्यारा सा छोटा सा बचपन वाला शिप बनाती हूँ। ये जो मेन मास्ट होता है, यानी कि ये एक मेन यहाँ पे, आ, आ, पोल टाइप होता है जिसके ऊपर फ्लैग होता है। अब ये क्या कह रहे हैं कि it was not the wind storm जिसकी वजह से परेशान हो रहे थे नरेटर, नो, विंड स्टॉर्म की वजह से, तूफान की वजह से, आ, नहीं परेशान हो रहे थे, बट जो पानी की वेव्स हैं वो पानी की वेव्स क्या कर रही थी, लाइक पानी की वेव्स यहाँ होनी चाहिए, but they were going up to 15 metres और वो मेन मास्ट जो है, यानी ये जो मेन पोल है, मेन मास्ट है, वहां तक टच कर रही थी, and that made worried narrator. इस वजह से नरेटर जो हो गए वो परेशान होने लग गए। Now date again on the 25th of December, again आगे थोड़ा थोड़ा ऐसा तरीके से ही आया है that they have described more about that how, uh, the windstorm occur and all, but, uh, अभी हमको समझ में आ गया, हमने आइडिया ले लिया है। अब now coming to the main point कि 25th दिसंबर को क्या हुआ। Now before I go there I must tell you, like because आप लोगों को पता चल गया है दैट ये जो है ये कहीं ना कहीं अपना, uh, वेकेशन टाइम पीरियड, हॉलीडे को एंजॉय करने के लिए गए थे। So they were there to enjoy their new year and for that, तो इसीलिए देखना आप सारी डेट्स कब आती हैं। आप देखो फॉरेनर्स जो है वो ज़्यादातर जो विजिट करते हैं इंडिया वो कब करते हैं, क्योंकि उनका ये टाइम पीरियड दिसंबर से जनवरी हमेशा फ्री रहता है। दे, more come in this time period, ज-, दिसंबर से जनवरी के बीच में, तो they are also going in this time period only. तो सारी टाइम पीरियड याद रखने का तरीका यही है कि दिसंबर से जनवरी के बीच में। Now 25th December, as we all know that it is celebrated as Christmas Day. क्या हुआ उस दिन? The writer's ship reaches in the southern Indian Ocean that was about 3500 kilometers to the east of Cape Town. Very important, very important. Question आए, if the question occurs like this or if the question is asked like this, that on 25th of December where was their ship or where they entered. तो 25th of December को राइटर की जो शिप है वो कहाँ पहुंची? Southern Indian Ocean में, and it was about 3500 kilometers to the east of Cape Town. The family welcomed the new year on the ship, और फैमिली ने न्यू ईयर भी कहाँ पे, वहीं पे welcome, क्योंकि उनका न्यू ईयर तब से ही स्टार्ट हो जाता है। नाउ अब आता है सेकेंड ऑफ जनवरी की बात, यानी कि फर्स्ट इंपॉर्टेंट डेट मैंने बता दी आपको 25 दिसंबर। 25 दिसंबर के बाद में जो मेन इंपॉर्टेंट डेट है that is of second January. There came an ominous silence with no wind and a big roar. What sounded like thunder turned out to be a big wave that wreaked havoc on the ship. यानी कि तूफान से आने से प-, तूफान के आने से पहले की जो शांति है वो छाई हुई थी, वहां पे कुछ भी नहीं था, नथिंग, एवरीथिंग वाज स्मूथ। कब? ट्वेंटी से, के, सॉरी, सेकेंड ऑफ जनवरी को, सेकेंड ऑफ जनवरी को एवरीथिंग वाज गोइंग स्मूथ, कुछ भी नहीं था, हवा भी नहीं चल रही थी, but all of a sudden a big roar and it sounded like thunder, और ऐसा लग रहा था थंडर, मतलब कि जब बादल गरजते हैं वैसी वाली आवाजें आने लग गई थी। And then a big wave that wreaked havoc on the ship, और एक इतनी जोर से पानी का उछाल आया शिप के ऊपर कि पूरी, अ, शिप जो है वो भीग चुकी थी। The narrator was wounded in the process. Wounded मतलब कि घाव हो गया, that he was injured. Narrator जो है वो क्या हो गया, इंजर्ड हो गया। He was like when this all happened, तो उस वक्त उनको लग गई। And so was Suzanne as well as not only, uh, narrator but उनकी जो बच्ची है सुजैन, उसको भी बहुत ज्यादा लग गई थी, उनके हेड पे बहुत ज्यादा, uh, चोट आ गई थी। एंड then, uh, ग्रेजुअली हम देखेंगे आगे स्लोली क्या होता है कि उनके स्वेलिंग, uh, स्वेलिंग आ जाती है and all. As the ship was about to capsize, another wave hurled her upright. फिर से जब शिप अपने आप को वापस से बै-, बैलेंस करना चाह रही थी और उस वेव से बच करके, uh, स्टेबल होना चाह रही थी, अगेन एक और बड़ी सी वेव आती है और फिर से वो उसे क्या कर देती है, uh, बैलेंस को खो देती है एंड उस पूरे शिप को भिगा देती है। एंड एवरीवन इन देयर, वो सारे भी इस की वजह से थोड़े से हिल जाते हैं, because they were not, uh, accepting कि इस तरीके से कोई वेव आएगी और वो पूरी की पूरी, uh, शिप को हिला देगी। The author asked his wife to handle the wheel while he went to fix, uh, fix the damage starboard to prevent water from entering the ship. अब, uh, because author was there and Mary was also there, Mary is the name of the wife. Okay, again repeat क्यों करती हूँ ताकि आपको याद हो जाए। So, uh, author was handling the wheel, author wheel को हैंडल कर रहे थे, यानी कि शिप चला रहे थे, लेकिन जब ये बार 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 वेव्स आ रही थी और पानी एंटर कर रहा था इन द शिप, अब ऑथर को वहां जाके उसको रेस्क्यू करने की जरूरत थी, पानी को शिप में एंटर करने से बचाने की जरूरत थी। So he called his wife, उसने अपने वाइफ को बोला that you handle the wheels and मैं तब तक जाकर के रेस्क्यू करता हूँ। It's written there.
This problem was accompanied by the other issues like blocked hand pumps and a short circuit in the electric pump as well. So, अब क्या हुआ, जब पानी आया उसके साथ साथ में there were other issues as well. जो कौन-कौन से थे, like issues like blocked hand pumps, वहाँ पे जो hand pumps है वो block हो चुके थे, एक short circuit भी हो गया था in electric pump, जो electric pump लगा हुआ होता है उस electric pump में भी क्या हो गया, short circuit हो गया, and that's, that made it more worse. इससे क्या हुआ, वहाँ की जो situation थी वो और worse होती जा रही है। एक तो शिप की परेशानी, ऊपर से वेव्स की वजह से शिप में पानी आ जाना, वेव्स बार-बार शिप को जो है वो अनबैलेंस कर रही हैं, और साथ ही साथ में शिप के अंदर जो बच्चे हैं उनके पास में छोटे-छोटे से 6 and 7 years old, they were there, उनको हैंडल कौन करेगा, एंड उसके बाद में ये सारी इश्यूज भी होना। सो it was like, uh, मतलब हम कह सकते हैं एक पैनिक वाला सिचुएशन क्रिएट हो गया था। The narrator and his crew spent the whole night pumping, steering and working on the radio to issue, uh, mayday calls. Suzanne's injury on her head had worsened. अब उस रात को सबने मिलकर के जो भी सारे इश्यूज थे उनको सॉल्व करने की कोशिश की, इलेक्ट्रिक पंप को ठीक करने की कोशिश की, उन्होंने कंटैक्ट भी करने की कोशिश की बाकी सब जगह, ताकि कैसे भी करके वो, आ, मतलब सेफ हो सके एंड अपने आप को सिक्योर कर सके। और इसी दौरान में जो सुजैन के हेड पे लगी थी वो और ज्यादा वर्स होने लग गया था। ओके, मूविंग अहेड, अब सेकेंड जनवरी मैंने बताया, that means it was more important. Third January was not written there, तो अब इंपॉर्टेंट क्या आ गया आपके पास में, फोर्थ जनवरी, कि फोर्थ जनवरी को क्या हुआ। आफ्टर 36 आवर्स ऑफ पंपिंग, उन्होंने कितने आवर्स तक पंपिंग किया था, 36 आवर्स तक पंपिंग किया है उस शिप में। तो याद रखो second January then fourth January, 36 hours of pumping के बाद में the water level in the ship had come down to a few centimetres, यानी 36 आवर्स तक उन्होंने पंप करके पानी को नि-, अ, नीचे करने की कोशिश की, तब जाके कुछ सेंटीमीटर्स तक पानी कम हो गया। Owing to the severely damaged condition of the ship, they hoisted the storm jib instead of the main mast and headed towards the island. अब उन्होंने क्या किया, जब हम बात करते हैं शिप की, तो शिप पे आपने देखा जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था, this was the main mast, है ना। अब वो क्या सोच रहे हैं, दे वर थिंकिंग लाइक मेरी शिप थोड़ी सी अच्छी है, ओके, ज़्यादा अच्छी है, ओके, सो, जो कंडीशन थी उसको कैसे ही नॉर्मलाइज किया उन्होंने, एंड सीवियरली डैमेज हो चुकी थी शिप। अब उन्होंने क्या किया, उस हॉइस्ट को, हॉइस्ट करना मतलब क्या होता है, ऊपर उ-, उड़ाना किसी चीज़ को, ऊपर उछालना, लाइक उसे हॉइस्ट कहा जाता है। So they hoisted the storm jib instead of main mast, मतलब उन्होंने क्या किया, जो ये मेन मास्ट है उसको ऊपर करने की बजाय जो स्टॉर्म जिब था, ये भी एक शिप का ही पार्ट होता है, उसको उन्होंने हॉइस्ट किया था। And then they headed toward the island, और आसपास में कहीं पे आइलैंड देख करके वहां पे स्टे करने की कोशिश की, because there, there was, uh, something in the waters, और वाटर के अंदर कुछ होने की वजह से, uh, उनकी शिप भी उससे, uh, परेशान हो रही थी, and they were, uh, like struggling there in the ship. On the morning of January second, fourth and sixth January, main जो है वो सारी डेट्स मैं आपको बताऊंगी। तो फोर्थ को क्या किया उन्होंने, उन्होंने मेन मास्ट की जगह जो स्ट-, अ, यहाँ पे हमने देखा स्टॉर्म जिब है उसको हॉइस्ट किया था। सेकेंड जनवरी को क्या हुआ था वो हमने यहाँ पे देख लिया, that on second January there was a big, uh, wave and it was, uh, like Accompanied with some issues as well, electrical pump और वो सारी चीजें। आगे आते हैं, फोर्थ जनवरी हो गया, six January. The wind became less severe now, तो अब थोड़ा सा मौसम जो है वो ठीक होने लग गया था, हवा भी थोड़ी सी कम, आ, मतलब उस तरीके से जितने, आ, तेज से, आ, फ्लो कर रही थी उतनी तेज से फ्लो नहीं कर रही थी। The narrator got a reading on the sextant and he made quick calculation. अब इस वक्त क्योंकि ये सारी चीजें हो रही हैं and they were, uh, going through, uh, from last few days, तो वो यहाँ पे कैलकुलेशन करने लग गए नरेटर कि, उम, किस तरफ जाना चाहिए, कितने टाइम तक क्या रहेगा मौसम, and all these calculations he was doing in his mind कि क्या सिचुएशन है, मुझे क्या नेक्स्ट स्टेप उठाना है, उसके लिए उन्होंने कैलकुलेट करना शुरू किया। She came in and gave him a card she had made. उसी वक्त कौन आती है, सुजैन आती है। यहाँ पे कौन आएगी, सुजैन आएगी, उसको सुस भी कहा गया है इस चैप्टर में, उसे सुस भी कहा गया है। तो इस वक्त जब वो कैलकुलेशंस कर रहे हैं एंड he was thinking कि कैसे भी मैं मेरी फैमिली को बचा करके यहाँ से बाहर लेकर के जाऊँ, सुज आती है और सुज के हाथ में एक कार्ड होता है, वो कार्ड उन्होंने सुज ने बनाया होता है और वो उनको देती है। She had drawn, uh, uh, caricatures of Mary and the narrator, that means उसने अपने मदर एंड फादर के कैरिकेचर्स बनाए। कैरिकेचर्स का मतलब सिंपली बता देती हूँ, जैसे अभी मैं, मैं अपने आप को नहीं बना सकती एज इट इज, मैं एज इट इज बना लेती हूँ तो, तो स्केच होता है, लेकिन मैंने क्या किया इस तरीके से बना करके बता दिया, तो this is called as a caricature, यानी उसका शॉर्ट छोटा सा मॉडल फॉर्म में जो होता है उसे कैरिकेचर कहा जाता है। तो उस कार्ड पे सुस ने, किसने कार्ड बनाया, सुस ने कार्ड बनाया था, उसके कार्ड के ऊपर कौन थे, Mary and his father, uh, her father, वो दोनों थे। It also had a message, उसके अंदर एक मैसेज भी था जो कि एक्सप्रेस कर रहा था लव एंड thanks, कि thank you and I love you all, uh, I love you both so much, क्योंकि आप हमारे साथ में ऑलवेज हैं और आप हमेशा हमारा साथ देते हैं, हमेशा आप हमारे साथ में रहते हैं, as well as you, um, like, uh, protect us from any hurdles. तो ये सारी चीजें उन्होंने इस तरीके से मैसेज में लिखी थी। अब दो बजे के करीब क्या होता है, at around two P M after checking calculations, uh, narrator ने जो सारी कैलकुलेशंस चेक कर ली, the narrator asks Larry to steer a course of 185 degrees. Very important question, MCQ form में आपकी क्वेश्चन आ सकता है दैट नरेटर ने किसे, लैरी को, पहले किसे व्हील संभालने को बोला था, मैरी को, हिज वाइफ। अब यहाँ पे लैरी को उन्होंने क्या कहा, that you must steer a course of 185 degrees, उस तरफ उनको, uh, स्टीयर करना है। And he could then expect to see an island at about 5 PM. और इस तरीके से जब वो 185 डिग्रीज तक मूव कर जाएँगे और वहाँ पे शायद अभी दो बजे हैं लेकिन पाँच बजे आइलैंड पे पहुँचेंगे। Timing is also very important. दो बजे उन्होंने यह डिसीजन लिया कैलकुलेशन करके कि पाँच बजे around, like around 5 PM वो कहाँ एक आइलैंड पे पहुँच जाएँगे। Then he went below, climbed on his bunk and dozed off. थोड़ी सी उन्होंने डोज ऑफ करना मतलब थोड़ी सी नींद लेने की कोशिश करना होता है। He woke up at 6. अब वो कितने बजे उठे? वो छह बजे उठे। John entered and asked if he could, uh, embrace his daddy. She was right behind him. They called him the best daddy in the whole world and the best captain. They informed him that they had found the island. Then अभी यहाँ पे क्या हुआ फिर that around six P M उनकी आँख खुली। ओके, ही वेंट there, उन्होंने बता दिया था लैरी को, उन्होंने इंस्ट्रक्ट कर दिया that 185 डिग्री पे मोड़ पे we will get a island at around 5 and he then dozed off. Dozed off मतलब सोने चले गए, थोड़ी सी झपकी ले ली and he woke up at five six और सिक्स पी एम पे जब वो उठते हैं there was कौन, जोनाथन, जॉन आता है, जॉन आता है और वो जॉन कहता है कि क्या मैं अपने फादर को एम्ब्रेस कर सकता हूँ। एम्ब्रेस करना मीन्स हग करना, प्यार करना। सो, क्या वो अपने फादर को, अपने डैडी को हग कर सकता है। एंड then, uh, उसके जस्ट पीछे कौन थी, सुस भी थी एंड मतलब all the family time, good happy family time was there and they called him the best daddy in the whole world. यहाँ पे जब बेस्ट डैडी वाला पार्ट आता है तब यहाँ पे ये एक बात याद रखना that when Sus gave the card that time it made, uh, the author think about that how, uh, how powerful he can be and, uh, the children are only, only dependent on him. वो बच्चों को लेकर आया है, ये बच्चों को बचाने का उसका चांस है। एंड ऑल्सो ये सारे जो इमोशनल वाला जस्ट पार्ट है वो उस वक्त हो चुका था उसका and that's why he thought कि मुझे कैसे भी बच्चों को बचाना है और उन्होंने पूरा टाइम लगा करके अपना कैलकुलेशन सही बिठा करके ये अच्छे से कर दिया था। So at last what happened that Uh, they said that, uh, you are the best daddy and you are as well as the best captain in the world. इस तरीके से उन्होंने बोला and at last they found the island and वहां जाकर के वो रह गए, रुक गए थे, वहां पे सब बढ़िया हो गया। Finally they reached Amsterdam Island where they were welcomed by 28 denizens. Very important. At last where they went, last में कहाँ पहुंचेंगे वो? वो पहुंचेंगे एम्स्टर्डम आइलैंड। वहां पे कितने डेनिजन्स, मतलब डेनिजन्स मींस नेटिव, वहां के कितने लोग, 28 नेटिव्स थे, वहां के रहने वाले कितने थे, 28 डेनिजन्स थे। उन्होंने उनको welcome किया। The nerve dying and optimistic attitude made it possible for them to survive amidst and situations. उनका जो नर्व डाइंग, that means मरने तक भी साथ रहेंगे, कुछ भी हो जाए हम एक दूसरे का साथ देंगे और, अ, उन्होंने अपने एफर्ट्स लगाते रहे, एफर्ट्स के साथ में काम करते रहे। ये जो एटीट्यूड था, पॉजिटिव एटीट्यूड और ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड के कुछ भी हो जाए अच्छा ही होने वाला है। The way we look forward कि अच्छा ही होगा, ऑप्टिमिस्टिक वे जब लेकर चलते हैं, आशावादी विचार लेकर के चलते हैं, in that way, uh, it was all possible and that's why they survived. And इसी के साथ साथ में what is the main point is they all, uh, like, uh, they all had their back, मतलब कि वो अपने एक दूसरे के साथ में खड़े हुए थे। They all had their back मतलब लाइक मैं कहती हूँ, I, uh, I have my family at my back, that means कि मेरे पास में मेरे पूरी फैमिली का सपोर्ट है। तो similarly they had their back means कि वो सब एक साथ, एक दूसरे के साथ में थे, they were supportive and they were even like अगर मैं बात करूँ सुश, तो सुश अगर कहीं कुछ भी नहीं कर पा रही थी, not, uh, like, uh, of, uh, giving any help, तो भी वो एनकरेज कर रही थी एंड बूस्टिंग अप, अ, अपने फादर को। तो ये सारी चीजें आपने पूरे चैप्टर में देखी है। Children's courage and optimistic attitude give them extra strength to fight and survive. Main important line again here. So मैंने सारे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लाइंस है वो सारी बता दी कि जो बच्चों का नजरिया था, that means the children, how they were behaving, they were not showing tantrums, they were not that मतलब रोना धोना चिल्लाना, मुझे लेके निकल, निकल दो यहाँ से कैसे भी करके। These they were like very calm and they were, uh, standing, uh, chin up, बोलते ना चिन अप करके, मतलब कि एकदम proud and, uh, keep the movement कि जो हो रहा है हम फेस करेंगे फैमिली के साथ में, वैसा करके उन्होंने पूरे अच्छे से इस चीज़ को और इस पूरे, अ, जो इनका एडवेंचरस ट्रिप रहा था इसको सर्वाइव कर लिया था। So that give them extra, uh, strength to fight and survive. Now glossary में आज मैं कोई भी वर्ड मीनिंग्स नहीं ला करके यहाँ पे एक मेन शिप के सारे पार्ट्स लेके आई हूँ, because all the questions can be asked from this. जो भी हो सकता है आपको क्वेश्चन यहाँ पे देखो ये रहा, I will tell you, इसी में से क्वेश्चन आ सकते हैं। ग्लॉसरी के सारे पार्ट्स, बहुत सारे वर्ड्स जो हैं आपके चैप्टर में यहाँ पे यूज किए गए हैं। So that's why it's the best thing I think कि आपको इमेज के थ्रू समझा दूं। This is the main mast, what you can see, this is the main mast, then this is the top castle, और उसी तरीके से स्टेम है, यहाँ पे रकर है, कार्वल प्लैंकिंग है, then उसी तरीके से बो है, बुक हेड है, ये सारी चीजें, फोर मास्ट की बात करें, मेन बॉल की बात करें, टॉप सेल की बात करें, ये सारी की सारी आपको याद करनी है। When you read the chapter you get to know more words about ship. तो शिप का जो थोड़ा सा एक बोल सकते हैं ना लेबल्ड डायग्राम है, उसे जरूर से पढ़ के जाइएगा बिफोर योर एग्जाम, बिकॉज आपके आंसर्स में ये हेल्प कर सकता है about the ship. Now I hope that you all love this chapter and somewhere you imagine as well कि कैसे बच्चों ने वहां पे हेल्प किया होगा, कैसे फादर एक तरफ इमोशनल हो रहा है, बच्चे गिर रहे हैं, फिर भी बच्चों के पास नहीं जा पा रहा है और, अ, वो शिप को हैंडल कर रहे हैं, वेव्स यहाँ पे टकरा रही हैं शिप से एंड ऑल। सो ये सारी चीजें आपने बहुत अच्छे से समझ ली होगी एंड आई होप that अभी you all are ready to give the answers. So let's get started with 3, 2 and 1. Very quickly आपको आंसर देना है किसके, MCQs के। And I hope that you like this, the way I am teaching here and the way I have, uh, gathered all the main content to present in front of you. आपके सामने सिर्फ main content लाई हूँ, बाकी सारी चीजें तो देखो story form में story teller की तरह पूरा बता सकती हूँ, but your time and, uh, your energy is really like they matter a lot, and that's why यहाँ पे मैंने just इतने अच्छे से बता दिया है आपको। The question is what was the weight of the wave walker. पहली पहले ही I think slide में मैंने आपको बता दिया the correct answer of this, A B C D. Just don't write A B C D, write the weight as well. उसका weight भी लिखेंगे आपकी 30 टन का था, 23 टन का था, 100 टन का या 105 टन का। So your answers are welcome in the comment section with smiley. Second question is, where was the author when he got the information about, uh, the Amsterdam from kids? कहाँ थे author, कहाँ थे जब उनको पता चला that they have reached the island of Amsterdam? कहाँ थे? In resting place, in captain's cabin, on deck or near aft? You know that he went to doze off. उन्हें सोने जाना था।
तो वो कहाँ गए होंगे? Definitely A in resting place, B in captain's cabin, captain के कैबिन में थे, ऑन डेक थे, या D near aft. You are going to give the correct answer. I know that very well. Let's move ahead with the third and detailed answer. Very important answer. देखो डिस्क्राइब करना है यहाँ पे मेंटल कंडीशन। ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना, ये आपके वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। आपसे आपका व्यू पूछा जाता है, आपके आइडियाज, आपके परसेप्शंस को पूछा जाता है। Not only in this but boards में भी इस तरीके के हॉट्स क्वेश्चन आते हैं। सो that's why मैं ये क्वेश्चन यहाँ पे ले आई हूँ that describe the mental condition of the voyage on fourth and fifth January. That means आपको सिर्फ और सिर्फ फोर्थ और फिफ्थ जनवरी वाला याद रखते हुए बात करनी है। अब मस्ट बी you thinking कि मैम हमने फोर्थ जनवरी देखा है और सिक्स्थ जनवरी देखा है, so what about fifth January? So we will get to know. Nothing much happened on that day, but still हमें फोर्थ को कंटिन्यू रखते हुए आंसर देना है। Okay, so on the fourth of January the voyagers felt relieved after 36 hours of continuous pumping out water. They had their first meal in almost 2 days. याद रखना है कि on 4th of January they had their first meal. दो दिन के बाद में उन्होंने खाना खाया था on 4th of January, and their respite was short-lived. They faced dangerous situation on January 5th as well. Fear of death loomed large and they were under great mental stress. और 5th January को फिर से इसी तरीके की, uh, सिचुएशन क्रिएट होने लग गई थी। Again the windstorm came और उसी तरीके से वापस से वही सारी चीजों को फेस करने के लिए they were getting ready. Okay, now the next question, how does the story suggest the optimist, sorry, optimism helps to endure the direct stress? Okay, endure means what होता? Endure means what? Endure करना मतलब क्या होता है? Tell me the word in the comment section अगर आपको मीनिंग पता है, because it's not the first time we are, uh, knowing the meaning. आपको जरूर से अच्छे से पता है एंड्योरेंस का मतलब क्या होता है, परसिस्टेंस का मतलब क्या होता है, डिटर्मिनेशन का मतलब क्या होता है। आपने ये सारे वर्ड्स क्लास 8 में कहीं ना कहीं, uh, पढ़े हैं, सीखे हैं एंड जाने भी हैं। So what does the, sorry, how does the story suggest, कैसे ये स्टोरी सजेस्ट करती है? ऑप्टिमिस्टिक, आशावादी जो तरीका होता है, जैसे to endure the direct stress, कि आप सहन करो। एंड्योर करना मीन्स क्या होता है? सहन करना। सो, आप क्या करो, जो डायरेक्ट स्ट्रेस है आपके सामने उसे, अ, उसे अपना लो पहले एंड then react. हम क्या करते हैं, पहले रिस्पॉन्ड कर देते हैं, रिस्पॉन्ड भी नहीं करते, हम रिएक्ट करते हैं, हम चिल्लम चिल्ली करना शुरू कर देते हैं। सोचो अगर आप वहां पे एज, अ, यंग एज के 6 या 7 इयर्स के होते तो पक्का तुम ना अभी तक तो रो रो के बुरा हाल कर देते और तुम्हारे रोने को देख करके डेफिनेटली तुम्हारी मम्मा का बुरा हाल हो जाता और फादर फिर अकेले नहीं संभाल पाते ये सारी चीजें। सो, हमें हमारा क्या करना है, हेड अप रखना है ऑलवेज। अगर कोई भी सिचुएशन हमारे सामने आती है then be like be relaxed and then think कि what is the right thing to do right now, right. चलिए, so the story suggest that optimism certainly helps to endure the direct stress. The behaviour of 4 adults during crisis bears it out.
Four adults में कौन है? लैरी और वो दोनों है, लैरी एंड हर्ब भी हैं। They were two crew members. As the uh, mighty wave smashed the deck, the water entered the ship through many holes and openings. जो शिप है उसके अंदर बहुत सारे होल्स होते हैं, बहुत सारी ओपनिंग्स होती है, तो उनके थ्रू पानी अंदर आ गया था। Right from the evening of January second, पूरा आंसर आपको ये जस्ट बता देगा। अगर आपको पूरा आंसर ये वाला लर्न हो गया, then you can give any answer और any question asked to you. Second January से स्टार्ट किया that Larry and herb ने स्टार्ट किया था पंपिंग आउट वाटर, पान, पानी को निकालना। They work continuously for 36 hours. I think हमने यही बात की थी, ये रहा feverishly for 36 hours तक उन्होंने वो पानी निकालने की कोशिश की। It was a result of their continuous pumping that they reached the last few centimeters of water on January 4th. तो इंपॉर्टेंट बात वापस से मैंने यहाँ पे बता दी है। They remained cheerful and optimistic while facing extremely dangerous situation. They were there. अभी इस तरीके से वो फिर भी क्या थे, ऑलवेज एक्साइटेड थे, ऑलवेज चीयरफुल थे that we can do it, we can do it. अगर कुछ भी नहीं होता है, जैसे चैप्टर का नेम है, that means what the name of the chapter means and it tells everything togetherly कि अगर हम साथ हैं तो डरने की क्या बात है। Like that they have faced and the narrator did not lose his courage as well. जो मेन नरेटर है जो इस शिप को भी चला रहे थे एंड एवरीथिंग, तो उन्होंने करेज, होप और प्रेजेंस ऑफ माइंड को ध्यान में रखते हुए faced every problem and he did not worry about the loss of equipment. He used whatever was available there and his self-confidence and practical knowledge. His self-confidence and practical knowledge helped them to steer out of the storm and reach the, uh, Amsterdam island. Okay? Amsterdam island जो था वहां पे पहुंचे। And Mary stayed at the wheel for all those crucial hours. और तब तक जो मैरी थी वो कहाँ थी, Mary was handling the wheels और वो व्हील्स को चला रही थी। तो इट्स लाइक वुमेन एम्पावरमेंट वाली बात हो गई है कि वाओ देखो, uh, अगर वो सब कैलकुलेशंस कर रहे हैं, वो देख रहे हैं कि कहाँ कैसे किया जा सकता है, तो a lady, a female, she is handling the wheels of the ship और वो वहां पे उसे क्रूशियल uh, आवर में अपना योगदान दे रही है, कॉन्ट्रीब्यूट कर रही है। She did not lose hope और करेज इधर, उसने भी लूज नहीं किया होप और हम निकल लेंगे, हम ये सारे सा, साथ में पूरी फैमिली तो हम सामना कर लेंगे, like that was. So this was all about the chapter. Last वाला जो आंसर है डेफिनेटली याद कर लेना, मैंने पूरा आंसर इसी तरीके से बनाया है आपके लिए कि आप एक भी पॉइंट वहां से लेके अपना खुद का आंसर दूसरा क्रिएट कर सकते हैं अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो। Definitely you would have loved this chapter and the way I have explained it, and if you liked it, if you have any queries, you can tell me in the comment section as well. साथ ही साथ में अगर आपको कुछ भी पूछना है, शेयर करना है, because अभी आप grown up, right? You are all are grown up. So if you have any queries, any doubts, anything, so you can tell me in the comment section. I'll meet you with the demand of yours, uh, what you want in the next one. So till then, taras, bye bye and thank you.